राधे राधे हरकिष्णा राधे तिवहार की शुरुवात भगवान की पूजा अर्चना से की जाती है दीपावले में गनेश और लक्ष्वी जी की पूजा की जाती है तो होली में राधा और कृष्ण जी के संग रंग और गुलाल और फूलों की होली खेलने के साथ रंग खेलने के तरीके भी बदलाव आ गया है। होली पर्व को अब कुछी दिन बचे हुए हैं ऐसे में इस पर्व से जुड़े कुछ प्रभावशाली उपाय जान ले जिनका पालन करने से व्यक्ति को जीवन में विशेश लाब मिलता है और जीवन में आ रही समस्याएं दूर हो इस पर्व को होली का देहन के अगले दिन हर्स उल्लाश के साथ मनाया जाता है। भगवान श्रेक कृष्ण की जनम अस्तली ब्रज में होली की शुरुवात फुलैरा दूज से शुरू हो जाती है और एक ही उल्लाश के साथ इस पर्व को मनाया जाता है। धार्मिक के अनुसार होली का संबंद भगवान श्रे कृष्ण और राधा रानी से है ऐसे में इस दिन पूजा पाट का भी विशेश महत्व होता है जोती शास्त्र के अनुसार होली के विशेश अवसर पर कुछ उपायों को करने से सादक को विशेश लाब मिलता है और घर में सुख सम रिद्धी आती है शास्त्रों में बताया गया है भगवान गनेश के आशिरवात से सभी विग्न दूर होते हैं इसलिए होली के दिन सर्व प्रत्थम भगवान गनेश की पूजा करें और उन्हें लड्डू का भोग लगाएं और सबसे पहले अभीर गुलाल भगवान गने इशान कोड में राधा कृष्ण की मूर्ती की स्थापना करें और यदि आपने लड्डू गोपाल जी की सेवा ले रखी है तो आप लड्डू गोपाल जी की स्थापना करें उन्हें गुलाल या अभीर अर्पित करें ऐसा करने से घर में सुख समर्दी आती है तामपत्य जीवन सुख में रहता है, होली की शुरुवात होली का देहन से शुरू हो जाती है, होली का देहन एक दिन पहले और अगली सुबह नर्सिंग श्रोत का पार्ट अवश्य करना चाहिए, नर्सिंग भगवान श्री हरी के ही अवतार माने जाते हैं, और इन्होंने दैतिराज हि इसकी बहन होलिका थी, जैसा कि हम सब जानते हैं, होली पर्व का संबंद राधा किष्ण और व्रज से है, होलिका देहन की पौराणिक और प्रमाडिक कताएं, हिंदू कैलेंडर के अनुसार वर्ष के अंतिम मा, फागुन माह पुर्णि मा को होलिका देहन होता है, होली की पथाएं चार घटनाओं से जुड़ी हुई हैं, पहली होलिका और भक्त प्रहलाद, दूसरी कामदेव और शिव और तीसरी, राजा पृतु और राक्चसी जुन्डी और चौती, श्रेक कृष्ण और पूतना, लेकिन उक्त सभी में होलिका और भक्त प्रहलाद की कता को ह मानिता ज्यादा दी जाती है, क्योंकि इसी की घटना की याद में होलिका दहन करके, दूसरे दिन भक्त प्रहलाद के बचनी की खुशी में दुन्डेली का तिवहार मनाया जाता है, आईए जानते हैं होलिकी पौराणिक और प्रमाणिक कता, रिशी कश्चप और दीती के दो बलशाली पुत्र हिरनाक्ष और हिरनाक श्चपू थे और दो पुत्रियां सिहिका और होलिका थी, हिरनाक्ष धर्ती को जल में डुबो दिया था, तो भगवान विश्चनु ने बारा अफ्तार लेकर हिरनाक्ष का वद गिया था, सिहिका को हनुमान जी ने लंका जाते वक्त रास्ते में मार दिया था अब बचे हिरना कश्व और होलिका इन ही की है या कथा एक बार की बात है त्रेलोक पर विजय प्राप्ति के लिए हिरना कश्व ब्रह्मा की तबस्या में लीन था असुर राज हिरना कश्व की तबस्या से प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी ने उसे वर मागने को कहा, तो उसने कहा कि अमर्ता का वर्दान चाहिए, प्रमाजी ने कहा कि यह संभव नहीं है, और मागो, तो उसने कहा कि आपके बनाए किसी प्राणी, मनुष्य, पशू, देवता, दैत, नागादी, किसी से भी मेरी मृत्यों ना हो, मैं समस्त प्राणियों पर राज करूं, मुझे कोई ना दिन में मार सके, ना रात में मार सके, ना घर के अंदर मार सके, ना बाहर, यह भी कि कोई ना किसी अश्त्र से प्रहार करे, और नहीं किसी शस्त्र के प्रहार से मार सके, ना भूमी पर, ना आकाश पर, ना पाताल में, ना स्वर्ग पर, प्रम समाजी तथास्तु का वर्दान देखकर उसे अंतर ध्यान हो गए। हिरना कशव जब तपस्या में लेन था तब उसी दोरान देवों ने असुरों पर आक्रमड कर उन्हें परास्त कर दिया था और देवराज इंद हिरना कशव की गर्भणी पतनी कयादू को बंदी बना ले परन्तू बीच रास्ते में ही उनकी मुलाकाद देवरिशी नारत से हुई। नारत जी ने इंद्र को उपदेश दिया कि आप ये पाप कर रहे हैं। उपदेश सुनकर इंद्र हिरना कशव की पतनी कयादू को महर्शी के आश्रम में छोड़ कर स्वयम देव लोग चले गर्ववती कयादू को नारत ने विश्नु भक्ती और भागवत तत्व से अवगत कराया। ग्यह ज्यान गर्व में पल रहे पुत्र प्रहलाद ने भी प्राप्त किया। इधर हिरना कशव जब लोटा तो इस वरदान ने उसके बीतर अजर अमर होने का भाव उत्पन हो ग भॉष्दक्रव जब वरदिश्व क करने लग। तो राज्य में खुशिया मनाई गई हिर्णा कश्यब के चार पुत्र थे अनुलाद, हलाद और भक्त प्रहलाद संगलाद प्रहलाद का उपनयन संसकार करके उसे गुर्कुल भेजा गया कुछ समय बाद हिर्णा कश्यब को ये जानने की उत्सुकता हुई कि गुर्कुल में मेरे पुत्रों ने क्या सीख रहा है उसने प्रहलाद को बुला कर पूछा तुमने गुर्कुल में क्या सीखा है प्रहलाद ने कहा कि भगवान विश्नु की नव निदी भक्ती सीखी है अपने पुतर के मुख से अपने शत्रू का नाम सुनकर अरथाद भगवान विष्नू का नाम सुनकर हिल्णा कर्शवत क्रोधित हो गया कई बार समझाने के बाद भी प्रहलाद ने विष्नू की पूजा का पाथ करना बंद नहीं किया तो इससे क्रोधित होकर हिर्णा कर्षप ने अपने गुरू को बुला कर कहा ऐसा कुछ करो कि यह विश्णू जी का नाम रटना बंद करे गुरू ने बहुत कोशिश के किन्तु भी असवल रहे तब असुर राज ने अपने पुत्र की हत्या का आदेश दे दिया सैनिको द्वारा उसे विश्ण दिया गया उस पर तलवार से प्रहार किया गया विश्धरों के सामने छोड़ा गया आथियों के पैरों तले को चलवाना चाहा परवत से नीचे फिकवाया लेकिन श्री हरी विश्णू कृपा से प्रहलात का बाल भी वाका नहीं हो पाया उल्लेखनिय है कि फागुन जुगल सब्तमी को प्रहलाद को बंदी बना कर पूरे आठ दिन तक रत्रास दिया गया था हर तरह से मारने का प्रयास किया गया हिरना कश्यप को चिंता होने लगी कि यह नहीं मरा तो लोग विश्नु की ही भक्ती करने लगेंगे उसकी चिंता को देखकर उसकी बेहन होलिका ने कहा आप चिंता न करें भाईया मुझे व्रम्हा से वर्दान प्राप्त है मैं किसी भी प्रकार से अगनी में जल कर नहीं मरूंगी अगनी में तो सभी भस्म हो जाते हैं तब हिरना कश्यप ने अपनी बेहन होलिका से कहा कि तुम प्रहलात को अपनी गोधी में लेकर बैठ जाओ अगनी में, जिससे वह जल कर भस्म हो जाएगा। खोलिका को वर्दान था कि उसे अगनी तब तक कभी नहीं हानी पहुचाएगी जब तक कि वह किसी सद्वती वाले मनुष्य का अहित करने की न सोचे। वह अपने भाई की बात को मानकर अपने भतीजे प्रहलात क्यों गोधी में लेके अगनी में बैठ गई। उस दिन फागुन माह की पुर्णिमा थी सद्वती वाले प्रहलात का अहित करने के प्रयास में हो लिका तो स्वयम जल कर भस्म हो गई। और प्रहलात श्री हरी विश्नु का नाम जबते हुए अगनी से बाहर आ गया। यह देखकर तो हिर्णा कश्चप और ज्यादा क्रोधित और चिंतित हो गया। इस घटना के बाद हिर्णा कश्चप ने प्रहलात को एक कंबे से बान दिया। फिर भरी सभा में प्रहलात ने पूछा किसके बलबूते पे तु मेरी आगया के विरुद्ध कारे करता है। प्रहलात ने कहा आप अपना असुर स्वभाव छोड़ दे। सबके प्रती समता का भाव लाना ही भगवान की पूजा है। हिर्णा कश्चप ने क्रोध में कहा तु मेरे सिवा किसी और को जगत का स्वामी बताता है। कहा है वह तेरा जगदिश्वर क्या इस खंबे में है जिससे तु बधा हुआ है। यह कहकर हिर्णा कश्चप ने खंबे में घूसा मारा तबी खंबा भयंकर आवाज करते हुए फट गया और उसमें से एक भयंकर डरावना रूप प्रकट हुआ जिसका सिर सिंग का था और धड़ मनुश्य का था। पीली पीली आंकें बड़े बड़े नाकून विक्राल चहरा तलवार सी लपलपाती जीव यही नर्सिंग अवतार थे उन्होंने तेजी से हिर्णा कश्चप को पकड़ लिया और संध्या की बेला में ना दिन में ना रात में सभा की दहली पर ना बाहर ना भीतर अपनी ज प्रजा फार डाला हजारों सैनिकों जो प्रहार करने आएं उन्हे भगवान नर्शिंग ने हजारों भुजाओं और नकस रूपी शस्त्रों से खदेड कर मार डाला फिर क्रोथ से भरे नर्सिंग भगवान सिंहासन पर जा बैठे तब प्रहलाद ने डंडवत होकर उनकी प्रार्थना पूजा की प्रहलात का राजितिलक करने के बाद नर्सिंग भगवान वहां से चले गए राधा और क्रिश्न की कथा होली का तिवहार राधा और क्रिश्न की पावन प्रेम कहानी से भी जुड़ा हुआ है बसंत के सुन्दर मौसम में एक दूसरे पर रंग डा उनकी लीला का एक अंग माना जाता है मथुरा और विर्नदावन की होली राधा और क्रिश्न के इसी रंग में डूबी हुई है बरसाने और नंद गाउं की लट्ट मार होली तो प्रसिद्ध है देश-विदेश मिश्रे क्रिश्न के अन्यस थलों पर भी होली की परमपरा है यह भी माना गया है कि भक्ती में डूबे जुग्यासुओं का रंग बाहर रंगों से नहीं खेला जाता, रंग खेला जाता है, भगवन नाम का रंग खेला जाता है, सत्भावना बढ़ाने के लिए रंग होता है, प्रेम का रंग होता है, भाव का, भक्ती का, विश्वास का, होली उत्सव पर होली जलाई जाती है एहंकार की एहम की वैर द्वेश की इर्शा मत्सर की संशे की और पाया जाता है विशुद्ध प्रेम अपनी अराध्य भगवान श्रेकिश्न की पाई जाती है कृपा अपने ठाकुर जी की शिव पारवती और काम देव की कथा शिव और पारवती से संबंदित एक कथा के अनुसार हिमाले पुत्री पारवती चाहती थी कि उनका विवा भगवान शिव से ही किया जाए शिव जी अपनी तपस्या में लीने रहते थे काम देव पारवती की साहता को आए उन्होंने पुश्प बाण चलाए और भगवान शिव की तपस्या भंग हो गई शिव जी को बड़ा क्रोध आया और उन्होंने अपनी तीसरी आख खोल दी उनके क्रोध की ज्वाला में काम देव का शरीर भस्म हो गया फिर शिव जी न उन्हें अपने पत्नी रूप में स्विकार किया था इस कता के अधार पर होली की आग में वासनात्मक आकरशन के प्रितात्मक रूप से जला कर सच्चे प्रेम की विजय का उत्सव मनाया जाता है एक अन्ने कता के अनुसार काम देव के भस्म हो जाने पर उनकी पत्नी रती ने विलाप किया और शंकर भगवान से काम देव को जीवित करने की गुहार लगाई इश्वर प्रसन्न हुए और उन्होंने काम देव को पुनर जीवित किया यह दिन होली का ही दिन था आज भी रती के विलाप को लोग गीत के रूप में गाते हैं और चंदन की लकडी को कुशी में रंगों का तेवहार मनाया जाता है कंस और पूतना की कथा कंस ने मतुरा के राजा वासुदेव से उसका राज छीन कर अपने अधीन कर लिया था स्वयम शाशक बनकर अत्याचार करने लगा था एक भविश्यवाणी द्वारा उसे पता चला था कि वासुदेव और देवकी का आठवा पुत्र उसके विनाश का कारण होगा यह जानकर कंस व्याकुल हो उठा और उसने वासुदेव तथा देवकी को कारागार में डाल दिया कारागार में जनम लेने वाले देवकी के साथ पुत्रों को कंस ने मौत के घाट उतार दिया आठवे पुत्र के रूप में भगवान शेक किष्ण का जनम हुआ और उनके प्रताप से कारागार्द के द्वार खुल गए वासुदेव रातों रात किष्ण को गोकुल में नंद के और यशोदा की घर में रखकर उनकी नवजात कन्या को अपने साथ लेकर आए कंस ने जब इस कन्या को मारना चाहा तो वह अद्रिश हो गई और आखाश वारी हुई कि कंस को मारने वाला तो गोकुल में जनम ले चुका है कंस यह सुन कर डर गया और उसने उस दिन गोकुल में जनम लेने वाले हर शिशु की हत्या कर देने की योजना बनाई इसके लिए उसने अपने आधीन काम करने वाली पूतना नाम की राक्षसी का सहारा लिया वह सुन्दर रूप बना सकती थी और महलाओं में आसानी से घुल मिल जाती थी उसका कार इस्तन पान के बहाने शिशूओं को विश्पान कराना था अनिक शिशूओं का शिकाद हुए लेकिन कृष्ण उसकी सचाई को समझ गए और उन्होंने पूतना का वद कर दिया यह फागुन पुर्णिमा का दिन था अता पूतना वद की कुशी में भी होली मनाई जाने लगी राक्चसी ढूंडी की कथा राजा पृत्व की समय में ढूंडी नामक एक कुटील राक्चसी थी वह अबोध बालकों को खा जाती थी अनेक प्रकार के जब तब से उसने बहुत से देवताओं को प्रसन कर के उसने वर्दान प्राप्त कर लिया था उसे कोई भी देवता मानव अस्त्र या शस्त्र नहीं मार सकेगा ना ही उस पर सर्दी गर्मी और वर्षा का कोई असर होगा इस वर्दान के बाद उसका अत्याचार बढ़ गया क्योंकि उसको मारना असंभव था इसलिए शिफ्ट के एक शाप के कारण बच्चों की शरारतों से वह मुक्त नहीं थी राजा प्रिथू ने ढूंडी के अत्याचारों से तंगा कर राज पुरोहित से उसे छुटकारा पाने का उपाय पूचा पुरोहित ने कहा कि यदि फागुनमास की पूर्णिमा के दिन जब ना अधिक सर्दी हो ना गर्मी हो सब बच्चे एक एक लखडी लेकर अपने अपनी घर से निकले उसे एक जगह पर रखे और घास फूस रखकर जला दे उचे उचे स्वर में तालियां बजाते हुए मंत्र पड़े और अगनी की प्रदिक्षणा करे जोर जोर से हसे गाएं और चिलाएं और शोर करे तब र प्रुंडी को घेरा धूल और कीचड फेकते हुए उसको शोर गूल करते हुए नगर के बाहर खदेर दिया कहते हैं इसी परंपरा का पालन करते हुए आज भी होली पर बच्चे शोर गूल करते हैं और गाना बजाते हैं हूली का क्या महत्व है? हिंदू धरम के सभी तिवहारों में कुशिया हैं लेकिन इसके पीछे गंभीर संदेश है जैसे दिवाली अधर्म पर धर्म के विजय का प्रतीक है वैसे ही हूली भी है इस तिवहार का इस पष्ट संदेश है घमंड अच्छा नहीं होता है का या हिर्णा कश्यप वर्दान के बावजूत भी मारे गए यह थी होली की कुछ प्रचलित और पौराणी के कथाएं आप इसको अवश्य सुने इसको सुनने से श्री हरी भगवान विश्नु श्री राधा क्रिश्न और भगवान शिव और माता पारवती की विशेश गृपा प्राप्त होती है आप सबको होली की हार्दिक शुप कामनाएं जय श्री कृष्ना हर हर महादेव